आज की जो VIDEO होने वाली है वो है पेपर ATTEMPT कैसे करें। उसके लिए मैंने फोर स्टेज बताई हैं। वो फोर स्टेज के माध्यम से मैं VIDEO को आपको बताऊंगा और अच्छे से समझाऊंगा। उससे पहले मैं कुछ कहना चाहूँगा। साथियों, काफ़ी लोगों की तैयारी बहुत अच्छी है, लेकिन वहाँ पर माहौल बदल जाता है, सब कुछ बदल जाता है। आप में बहुत ज़्यादा हॉपलेसपन आएगा और आपको जो जो क्वेश्चन आता भी होगा वो हॉपलेस की वजह से आप वो गलत कर देंगे। तो वो ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें, हॉपलेस बिल्कुल भी ना हो, वहाँ कॉन्फिडेंस रखिए, कूल रहें और अपनी नज़रें केवल फोकस पेपर पे होना चाहिए वहाँ पर और कहीं नहीं होना चाहिए। चलिए अब मैं स्टेजेस वाइज आपको समझाता हूँ। उससे पहले जैसे कि आपको पता है हमारे में डेढ़ सौ क्वेश्चंस हैं जो कि एक सौ बीस मिनट में आपको कवर करना है। तीन सौ नंबर का पेपर है, हर एक क्वेश्चन दो नंबर का है और नेगेटिव मार्किंग इसमें होने वाली है। स्टेज फर्स्ट की ओर चलते हैं। स्टेज फर्स्ट में सबसे पहले हमें जो चलना है, दस मिनट का पूरा पेपर पढ़ना है, रीडिंग करनी है। दस मिनट में पूरा शुरू से लास्ट तक का पेपर पढ़ना है। उससे आपको आकलन आ जाएगा कि मुझको कितने क्वेश्चन आते हैं, कितने में मैं श्योर हूं, कितने में मैं डाउट हूं। तो सबसे पहले अपना बेस्ट सब्जेक्ट देखना है कि मेरा बेस्ट सब्जेक्ट कौन सा है और उसको ATTEMPT करना है। और यह देखना है कि हंड्रेड परसेंट मैं किन क्वेश्चनों पे बिल्कुल श्योर हूं कि मुझे हंड्रेड परसेंट आते हैं। तो जिन जिन पे आते हैं उन पे dot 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 पेपरों पे लगा, पेपर्स पे लगा लेंगे डॉट डॉट करके, ठीक है। और फिर आता है सेकंड स्टेज। सेकंड स्टेज में आपको वो क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको लगता है भैया सत्तर से अस्सी परसेंट अगर मैं इसमें थोड़ा बहुत ध्यान दूंगा क्वेश्चन में तो इसका आंसर कहीं ना कहीं से निकल ही जाएगा। तो उसके बाद उन क्वेश्चन को ATTEMPT करना है आपको, ठीक है। थर्ड स्टेज आती है हमारी। थर्ड स्टेज वो स्टेज है जिसमें भी कि हमें लगता है कि भाई दो क्वेश्चंस हैं, फिफ्टी फिफ्टी के चांस होते हैं हमें कि भैया इन दोनों में से एक है। उनमें हमें काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा लोगों को समस्या होती है और उस समस्या में काफ़ी सारे स्टूडेंट उन्हीं में लगा देते हैं, फिल कर देते हैं। ऐसी गलती नहीं करनी है। जिस जिस पे फिफ्टी फिफ्टी होते हैं हमें पेपर देखना है कि पेपर कितने क्वेश्चंस हैं, उस हिसाब से हमें कितने में टुक्का मारना है वो आपको ध्यान रखना है। हमें टुक्का सात से दस क्वेश्चंस में लगाना है। कितने में लगाना है? सात से दस क्वेश्चन पे लगाना है। और टोटल पेपर कभी भी ATTEMPT नहीं करना है, फुल क्वेश्चन ATTEMPT कभी भी नहीं करना है। और अगर किसी को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं वही ATTEMPT करें, अन्यथा डेढ़ सौ क्वेश्चन कोई भी ATTEMPT ना करें। अगर आप इस पेपर में सफलता पाना चाहते हो तो मेरी कहो एक सौ दस से एक सौ बीस क्वेश्चन भी आप ATTEMPT करके आ रहे हो और नेगेटिव क्वेश्चन और जो तुम्हारे गलत होंगे उसमें पाँच छह क्वेश्चन गलत भी हो गए तो आपका लिख के ले लो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, चाहे वो बॉयज़ हो चाहे गर्ल्स हो, किसी भी कैटेगरी से आप लोग आते हो।
अब फोर्थ स्टेज, फोर्थ स्टेज में मैं भी काफ़ी बार हिल गया था, मेरा दिमाग हिल गया था, काफ़ी बार इसमें अड़चन में पड़ गया था, समय बहुत खींचता है। फोर्थ स्टेज है हार्ड क्वेश्चन। हार्ड क्वेश्चन ऐसे नहीं कि छोटे ही छोटे क्वेश्चन होते हैं और हार्ड लगने लगते हैं। हार्ड क्वेश्चन एक तो ऐसे होते हैं जो बहुत बड़े लाइनों में लिखे रहते हैं, जिसे पढ़ने में ही काफी समय लग जाता है। भाई उन क्वेश्चन को सबसे आखिरी में आप करने की सोचना, सबसे आखिरी में। अगर शुरू में ही कूद जाओगे, क्योंकि क-, काफी सारे स्टूडेंट का ये होता है कि भाई ये चैप्टर में से कोई सा भी आ जाए मैं हंड्रेड परसेंट निकाल दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। काफी सारे क्वेश्चन, कुछ पाँच छः सात आठ क्वेश्चन आपके गलत दिए जाएंगे या उनके आंसर गलत दिए जाएंगे। आपको लगेगा भाई ये क्वेश्चन तो आता है, क्वेश्चन के मैं आंसर निकाल दूंगा, और उस निकालने के चक्कर में आप काफी सारा समय बर्बाद कर देते हैं। और लेकिन आप देखते हो यार इसमें तो मेरा कोई सा भी ऑप्शन नहीं है, और वहां आप बहुत बड़ी गलती कर देते हो। और मैं भी वहां पर काफी गलती कर दिया करता था। उस वो पॉइंट, वो मिस्टेक आपको बता रहा हूं कि जिससे कि आप वहां पर मिस्टेक ना करें। तो वहां पे गलत क्वेश्चंस भी आते हैं, गलत आंसर भी आते हैं। इतना समय नहीं देना, अपना समय बांट लेना, किस किस सब्जेक्ट में मैंने कितना समय देना है। वहां पर बहुत सारे यूनिक क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। यहां पे जितने भी प्रैक्टिस हैं ये रिपीटेड हैं, वहां पर काफी सारे यूनिक क्वेश्चन दिखेंगे। उसमें अगर आपने तैयारी अच्छी की है वो सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। जिनके भी मार्क्स मैं कहना चाहूंगा 140 भी बन रहे हैं तो निराश नहीं होना है। कट ऑफ पिछली बार इतने से उठी थी तो अभी भी उठ सकती है। पेपर का लेवल वो चीज डिसाइड करता है कि पेपर का लेवल किस स्टैंडर्ड का है। तो अभी किसी के भी कितने भी कम आ रहे हो, एक से तीस आ रहे हो, एक सौ चालीस आ रहे हो, आप लड़ाई में हो, आप बिल्कुल जीतोगे, बिल्कुल वर्दी पहनोगे, आपका सिलेक्शन हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सिलेक्शन नहीं हो सकता। साथियों अगर इस पॉइंटों में से आपको थोड़ी सी भी मदद मिली हो, थोड़ी भी ऐसी बात मेरी अच्छी लगी हो कि हाँ भैया ये मैंने नई चीज़ सीखी है, तो मेरे VIDEO में आप या तो जय हिंद कर देना या thank you भैया लिख देना। साथियों अगर आपको मेरी VIDEO पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के साथ अपने भाई को सपोर्ट ज़रूर करना। अंत में जय हिंद साथियों।